दोस्तों नमस्कार, दिल्ली मेरठ रैपिड रेल के ताज़ा अपडेट के साथ मैं हाजिर हूं। और सबसे अहम खबर ये है दिल्ली मेरठ रैपिड रेल के बारे में कि प्रदेश सरकार ने, यूपी सरकार ने सेंट्रल गवर्नमेंट को एक प्रपोजल बना करके भेजा है कि रैपिड ट्रेन के ट्रैक को मुजफ्फरनगर तक एक्सटेंड किया जाए। मुजफ्फरनगर तक इस कॉरिडोर को एक्सटेंड करने की डिमांड वहाँ के सांसद संजीव बालियान ने उठाई थी। हालांकि दिल्ली मेरठ रैपिड ट्रेन के कॉरिडोर को भविष्य में मुजफ्फरनगर तक जाना ही था और ये तय है कि जब 2025 में मेरठ से दिल्ली के बीच रैपिड ट्रेन चलना शुरू हो जाएगी तो अगले चरण में जब इसके एक्सटेंशन होंगे, दूसरे कॉरिडोर्स बनेंगे, तो मुजफ्फरनगर तक भी इसका एक ट्रैक जाएगा। लेकिन अब सांसद की पैरवी और यूपी सरकार की कंसेंट के बाद एक स्टेप आगे चली गई हैं चीज़ें और ये तय है कि आने वाले समय में 2025 के बाद इसको कंसीडर किया जाएगा निश्चित तौर पर। और अगर मुजफ्फरनगर तक रैपिड ट्रेन चलती है तो ये उत्तराखंड के लोगों के लिए भी बहुत अहम होगी, चूँकि हरिद्वार की कनेक्टिविटी दिल्ली से बेहतर हो जाएगी इसके बाद ट्रेन के ज़रिए भी, और चूँकि देहरादून से दिल्ली तक एक इकोनॉमिक कॉरिडोर डेवलप होना है जिसके बाद ढाई घंटे का डिस्टेंस रह जाएगा देहरादून से दिल्ली का। तो इस मायने में उत्तराखंड के जो शहर हैं हरिद्वार, देहरादून, ये सब करीब आ जाएंगे दिल्ली के, तो आने वाले समय में इन तीन स्टेट्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। दूसरी बात यह है कि दिल्ली मेरठ के बीच जो रैपिड ट्रेन का काम है वो बहुत रफ्तार से चल रहा है और तीन हज़ार से ज़्यादा होल किए जा चुके हैं ज़मीन के अंदर पिलर खड़े करने के लिए। लगभग 400 पिलर्स जो हैं वो तैयार होने की स्थिति में आ गए हैं, फाइनल शेप उनको दी जा रही है। और दुहाई में, दुहाई के आगे गुलधर में, गुलधर से राजनगर एक्सटेंशन के बीच में बेस तैयार करने का काम भी काफ़ी तेज़ी से चल रहा है। तो ये एक बहुत ही सुखद स्थिति है। दिल्ली मेरठ रैपिड ट्रेन, जिसे rrts भी कहते हैं, रैपिड रेल ट्रांजिट सिस्टम, जिसमें मेरठ से दिल्ली के बीच बयासी किलोमीटर के डिस्टेंस में 2025 में रैपिड ट्रेन चलाई जानी है। 2023 में दुहाई से साहिबाबाद के बीच 17 किलोमीटर के हिस्से में ये ट्रेन चलना शुरू कर देगी। दुहाई से साहिबाबाद के बीच के लगभग 400 पिलर्स फाइनल स्टेज में हैं, बेस तैयार करने का काम वहां शुरू हो चुका है और रैपिड ट्रेन के जो कोच हैं उनको डिजाइन करने का काम गुजरात के सावली के कारखाने में चल रहा है। रैपिड रेल की पटरियां, रैपिड रेल के कोच वहां पर तैयार हो रहे हैं और मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट के तहत अपने ही देश में ये बन रहे हैं। इसके अलावा रैपिड ट्रेन को जो बिजली की सप्लाई है उसकी व्यवस्था भी शुरू हो गई है और पहला पावर सब स्टेशन जो है वो मुरादनगर में बनेगा, उसका शिलान्यास हो चुका है, वहाँ पर काम शुरू हो चुका है। इसके अलावा इस पूरे कॉरिडोर पर इस पूरे कॉरिडोर पर चार पावर सब स्टेशन बनाए जाएंगे। इन पावर सब स्टेशन से इलेक्ट्रिक सप्लाई होगी इस पूरे कॉरिडोर को। दुहाई में एक डिपो बनेगा, इसके अलावा मेरठ के मोदीपुरम में एक डिपो बनेगा और दुहाई में लैंड एक्विजिशन के लिए नोटिफिकेशन ऑलरेडी हो चुका है। तीन गांव बसंतपुर सैंथली, बीकनपुर और दुहाई, तीन गांवों की ज़मीन वहां डिपो तैयार करने के लिए ली जाएगी। मेरठ में भी मोदीपुरम में डिपो तैयार होना है। अभी लैंड एक्विजिशन के लिए नोटिफिकेशन नहीं हुआ है। हमारे साथी सुनील कुमार लगातार ये डिमांड कर रहे हैं कि मैं एक वीडियो दूं जो वहाँ के लैंड एक्विजिशन के स्टेटस को क्लियर करे, लेकिन सुनील जी अभी वहाँ पर लैंड एक्विजिशन के लिए फाइनल स्टेज में चीज़ें नहीं आई हैं, तो थोड़ा वक्त और लगेगा। डिपो मोदीपुरम में ही बनेगा ये तय है, डिपो दुहाई में बनेगा ये भी तय है, इसमें कोई चेंजेस नहीं होने जा रहे हैं। अभी तक rrts ने ऐसा कोई संकेत भी नहीं दिया है कि इसमें कोई बदलाव होगा। तो रैपिड ट्रेन का काम, मौसम, ये एक ऐसी ट्रेन होगी जिस पर मौसम का कोई असर नहीं होगा, सर्दी गर्मी बरसात सब में ये समान रफ्तार से दौड़ेगी। एवरेज स्पीड 100 किलोमीटर प्रति घंटा होगी और मैक्सिमम स्पीड 180 किलोमीटर प्रति घंटा होगी। इसके लगभग हर पाँच किलोमीटर पर एक स्टेशन होगा। 24 स्टेशन दिल्ली से मेरठ के बीच में होंगे और दो पार्ट्स में ये अंडरग्राउंड टनल में भी चलेगी, मेरठ सिटी के अंदर और कुछ हिस्सा दिल्ली के अंदर है। तो जहाँ जहाँ लगभग 50 किलोमीटर से ज़्यादा का हिस्सा ऐसा है जिसमें बहुत ही रफ्तार से काम चल रहा है, कंस्ट्रक्शन का काम बहुत तेज़ी से चल रहा है, 24 घंटे चल रहा है, दिन में भी और रात में भी। और ख़ास बात यह है कि बहुत वेल मैनेज्ड, वेल ऑर्गेनाइज्ड काम है। दिल्ली मेरठ हाईवे के ट्रैफिक को प्रभावित नहीं होने दिया गया है। दोनों तरफ वाइडनिंग की गई है, रोड वाइडनिंग की गई है, इलेक्ट्रिक लाइंस शिफ्ट हो चुकी हैं, जो पेड़ काटे जाने थे वो पेड़ काटे जा चुके हैं, जो पुलिया चौड़ी की जानी थी उनमें से अधिकतर चौड़ी हो चुकी हैं, बाकी का काम इस समय चल रहा है। तो 24 घंटे काम चलता है, रात में भी काम चल रहा है, इस भीषण सर्दी में भी रात में भी यहाँ पर कंस्ट्रक्शन वर्क हो रहा है। तो ये निश्चित तौर पर ये ऐसा प्रोजेक्ट होगा जो अपनी डेडलाइन पूरा होने के पहले ज़मीन पर उतर आएगा। बहुत संभावना है कि 2022 के एंड तक दुहाई से साहिबाबाद के बीच का ट्रैक पूरी तरह से तैयार हो जाए और 2023 में वहाँ पर आप 17 किलोमीटर के हिस्से में ट्रेन में सफ़र कर सकें। फंड्स की कोई दिक्कत नहीं है, एशियन डेवलपमेंट बैंक से ऑलरेडी फंडिंग हुई है, कई और सारे रिसोर्सेज से, कई जगह से NCRTC फंडिंग अरेंज कर रही है। तो NCRTC national capital regional transport corporation, जिसके एमडी विनय कुमार सिंह हैं और वो पहले एम्प्लॉय भी हैं इसके, तो बहुत ही शानदार ढंग से उन्होंने टीम अरेंज की है। तकनीकी पक्षों पर और दूसरे सारे पहलुओं पर ध्यान रखते हुए दुनिया की सर्वश्रेष्ठ आधुनिकतम तकनीक का इस्तेमाल इसमें किया जा रहा है। देश की पहली रीजनल रेल है ये और दिल्ली के चारों तरफ आठ रीजनल रेल कॉरिडोर्स का एक जाल बिछाया जाएगा। अगले चरणों में उन पर काम होगा। दिल्ली अलवर rrts का काम भी काफ़ी आगे बढ़ रहा है, लेकिन सबसे पहले दिल्ली से मेरठ के बीच में ही ये ट्रेन चलेगी। तो ये अपनी तरह का एक अनोखा नेटवर्क होगा रीजनल रेल का दिल्ली के चारों तरफ, जो पोल्यूशन लेवल कम करेगा, जो आपकी यात्रा को सुखद करेगा, स्पीड अप करेगा, रफ्तार मिलेगी, आपका समय बचेगा, आपका पैसा बचेगा और आप पूरे एनसीआर में बहुत इजीली मूव कर सकेंगे कम खर्च में। ये भी एस्टिमेशन किए जा रहे हैं। कई साथियों ने ये भी पूछा कि इसका फेयर क्या होगा, किराया क्या होगा दिल्ली से मेरठ के बीच में। तो अभी जो एस्टिमेशन है 2025 के लिए वो लगभग 160 से पैंसठ रुपए का है एक तरफ से। तो ये 2025 का सम, की संभावना है, लेकिन जैसे जैसे 2025 में ट्रैक बन करके तैयार होगा, इस पर ट्रेन शुरू होगी, तो ये फाइनल होंगे रेट्स उसी हिसाब से। बहुत ही सस्ता होगा, बहुत ही सस्ता होगा ये सफ़र इस लिहाज से। और ख़ास बात ये भी है कि पोल्यूशन फ्री सफ़र होगा, फ्रीक्वेंसी बहुत अच्छी होगी, लगभग हर पाँच मिनट में आपको ट्रेन मिलेगी। बिजनेस क्लास कोच अलग से होंगे, महिलाओं के लिए कोच अलग से होंगे और सेफ्टी का पूरा ख्याल रखा गया है। इसके स्टेशंस को इस तरह से डिज़ाइन किया जाएगा कि लोग वहाँ गिर ना सकें या कोई अगर जानबूझकर के कोई कूदता है सुसाइड अटेम्प्ट के लिए तो उस तरह से नहीं कूद सके, वहाँ पर इस तरह की व्यवस्था भी की जाएगी। तकनीकी तौर पर ऑटोमेटिक जो है व्यवस्था ये होगी। और तकनीकी पक्ष जैसा मैंने कहा कि बहुत ही स्ट्रोंग होगा इस ट्रेन का, फ्रीक्वेंसी बहुत अच्छी होगी, किराया बहुत सस्ता होगा और हवाई जहाज़ जैसा सुखद अनुभव आपको रैपिड ट्रेन की यात्रा में होगा। सीटें लगभग वैसे ही डिज़ाइन की जाएंगी और इसकी जो बाहर से शेप है, मैं आपको साथ में स्क्रीन पर दिखा भी रहा हूँ, वो शेप भी कुछ-कुछ हवाई जहाज़ जैसी ही होगी।
तो अपने आप में एक सुखद यात्रा का एहसास ये आपको कराएगी और एनसीआर और वेस्टर्न यूपी का पूरा सीन इससे बदल जाएगा। दिल्ली, हरियाणा और यूपी और इसके साथ उत्तराखंड, ये सारे स्टेट्स बेहद करीब आ जाएंगे और दिल्ली के ऊपर जो आबादी का बढ़ता हुआ बोझ है वो कम होगा अगर ट्रांसपोर्टेशन आसान होगा एनसीआर में, ट्रांसपोर्टेशन फास्ट होगा, सस्ता होगा, पॉल्यूशन फ्री होगा, तो दिल्ली के ऊपर पॉपुलेशन डेंसिटी का जो प्रेशर है वो रिलीज होगा, आसपास के इलाकों में डेवलपमेंट तेज़ होगा। तो आप बने रहिए हमारे चैनल पर, हम आपको लगातार अपडेट्स देते रहेंगे। और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अगर सब्सक्राइब नहीं किया है, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, उससे आपको नए वीडियो अपलोड होते ही नोटिफिकेशंस मिल जाया करेंगे। आपका बहुत धन्यवाद, नमस्कार, अपना ख्याल रखिए।